भाई आप लोगों के लिए मैं मोस्ट डिमांडेड वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को साइंस के सारे टाइप के क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, जिसमें आप साइंस में फुल मार्क्स स्कोर करोगे। किसी भी एग्जाम में बैठ जाना भाई, पूरे नंबर आएंगे, पूरे नंबर आएंगे, ये मेरी गारंटी है। आप लोगों को क्वेश्चंस के साथ कॉन्सेप्ट समझाने की भी गारंटी है। अभी जैसे आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन दूंगा तो उसका कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, उसमें किस बारे में बात हो रही है। और अगर देखो एक क्वेश्चन होता है physics में, रटे रटाए क्वेश्चन होते हैं, जैसे physics है, केमिस्ट्री है, बायो है, कुछ भी है, साइंस का कोई भी पार्ट है ना, उसमें रटे रटाए क्वेश्चंस कभी नहीं आते हैं और रटे रटाए क्वेश्चन कभी करने ही नहीं चाहिए। देखिए एक क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन का हमें पता है और वो क्वेश्चन पेपर में आ रहा है, लेकिन वो थोड़ा सा भी चेंज हो जाएगा ना तो आप लोग बोलोगे यार ये कहाँ से आ गया। तो इसीलिए मैं उस क्वेश्चन को समझाता हूँ आपको इस तरीके से, ताकि आप लोगों को उस क्वेश्चन के आसपास कैसे वो चेंज हो सकता है, उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं जो अलग से भी हो सकती है, वो भी समझाने वाला हूँ। चलिए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, लास्ट तक देखना, एक एक क्वेश्चन बहुत काम का है और इनको रट लो। दो पार्ट में लेके आया हूँ इस वीडियो को, आपके सारे क्वेश्चन जो उपकरण से रिलेटेड है सारे कवर अप हो जाएंगे। हम इस वीडियो के अंदर उपकरणों की बात करेंगे जो physics से रिलेटेड है, जो physics जो भौतिक विज्ञान आपका है उसमें कौन-कौन से उपकरण किस चीज के लिए यूज हो रहे हैं। इसको करने के बाद आपको कोई टेंशन नहीं है, इसमें से ही आएंगे जितने भी उपकरण से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो वो कह रहा है, वायु एवं गैस का भार तथा घनत्व ज्ञात करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। भाई पहली बात तो आप ये समझ लो कि भार और घनत्व में क्या फर्क होता है। भार जो होता है वो होता है कि किसी भी सब्सटेंस के अंदर, किसी भी वस्तु के अंदर कितना आपका द्रव भरा हुआ है, ठीक है, और उसकी मल्टीप्लाई जब हम कर देते हैं गुरुत्वाकर्षण बल के साथ तो हमारा बन जाता है भार। भार और वस्तु का जो मास होता है वो अलग-अलग होता है हर जगह, लेकिन जो मास है वो सब जगह समान होता है, द्रव जो है वो सब जगह समान होगा। अब द्रव आपका दो यूनिट है और वो दो यूनिट चांद पे भी इतना ही रहेगा और पृथ्वी के ऊपर भी इतने रहेगा, लेकिन भार बदल जाएगा क्योंकि उसमें गुरुत्वाकर्षण बल की गुणा होनी है और वो यहाँ अलग है और चांद पे अलग है। जबकि घनत्व जो होता है दी गई जगह में, दी गई जगह में कितना द्रव भर सकते हैं उसको घनत्व कहते हैं। मतलब जैसे हम ले लेते हैं एक कटोरी ले ली, उसमें हमने एक में तो पानी भर दिया और एक में रेत भर दिया, तो रेत ज़्यादा आ जाएगा पानी के कंपैरिजन में, तो इसका मतलब वहाँ घनत्व बदल जाएगा क्योंकि वो दी गई जगह में ज़्यादा आ गया, ज़्यादा आ गया तो घनत्व ज़्यादा हो गया। तो दी गई जगह में कितनी कोई चीज़ भर सकते हैं उसको हम घनत्व कहते हैं। चलिए अब ये बात हो गई। तो जो गैसेस होती हैं हमारी, उनमें उनका जो भार और घनत्व, उनको ज्ञात करने के लिए हम किस उपकरण का प्रयोग करते हैं, एरोमीटर। तो एरोमीटर जब भी बात आएगी तो एरोमीटर इस चीज के लिए प्रयोग किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उड़ते हुए विमान की ऊंचाई नापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है?
अल्टीमीटर इसका आंसर है। देखिए, वो उड़ते हुए विमान में हम कुछ भी सीढ़ी लगाकर या जाकर वहां उसकी ऊंचाई को नहीं नाप सकते, हमें उसके लिए उपकरण का प्रयोग करना होता है और वो उपकरण अल्टीमीटर होता है। नेक्स्ट, विद्युत धारा को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? देखिए, विद्युत धारा, विद्युत धारा का मतलब होता है कि जब भी आप किसी भी सर्किट के अंदर से इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह करते हैं तो वहां विद्युत उत्पन्न होती है, विद्युत धारा, और जिसकी डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन के उल्टा होती है। इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन जो होती है हमेशा नेगेटिव से पॉजिटिव होती है, वो हमेशा जो धारा है उसके विपरीत होती है। धारा जो होती है विद्युत धारा, वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाती है। ये क्वेश्चंस इससे रिलेटेड बन सकते हैं, मतलब हम इन चीज़ों को साथ के साथ सीखेंगे तो उससे ये पता चलेगा। देखिए, हमारे पास जो उपकरण है उनका इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये उपकरण किस चीज़ के लिए प्रयोग हो रहा है वो हमें पता होगा तो उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा तो आराम से कर पाएंगे। तो इसके लिए किसका यूज होता है? एमीटर का। अब इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है, एमीटर हमारा जो सर्किट बना है उस सर्किट में दो तरीके से जोड़ा जा सकता है, कोई भी, कोई भी उपकरण, या तो सीरीज में या पैरेलल में। तो एमीटर किस में जुड़ता है? एमीटर हमेशा सीरीज में जुड़ता है और वोल्ट मीटर जो वोल्टेज नापने के लिए प्रयोग होता है वो हमेशा पैरेलल में जुड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हवा की शक्ति तथा गति को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? अभी हमने ऊपर जो वायु की बात की थी उसमें हमने उसके भार और घनत्व की बात की थी, जबकि हम यहाँ शक्ति और गति की बात कर रहे हैं, तो उसके लिए यूज करते हैं एनीमोमीटर। तो शक्ति और गति का मतलब क्या है कि कितनी स्पीड से चल रही है और दूसरा वो पावर कितनी है उसके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो ध्वनि, ध्वनि होता है सुनना, साउंड, तो वो चलता कैसे है? जो हमारे एयर के अंदर पार्टिकल्स होते हैं, छोटे-छोटे कण होते हैं, जब हम बोलते हैं तो एक एनर्जी लगाते हैं, तो वो एनर्जी जो होते हैं मॉलिक्यूल्स अपनी एनर्जी दूसरे को दे देते हैं, खुद नहीं जाते, एक से दूसरे को देते हैं और वो हिलते हैं, मतलब वाइब्रेशन करते हैं। और जब वो वाइब्रेशन करते हैं तो वो एक अपनी एनर्जी दूसरे को देता है, दूसरा तीसरे को देता है। तो जो उसकी तीव्रता होती है वो डिपेंड करती है कि उसकी स्पीड कितनी है, वाइब्रेशन कितना होता है। तो उसको जो नापते हैं वो ऑडियोमीटर से नापा जाता है। तो ध्वनि की तीव्रता के मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ऑडियोमीटर। आपको जो भी ध्वनि है उसको सुनने के लिए कान में जो भी उपकरण आप लगाते हैं जिससे आप सुन पाते हैं किसी भी ध्वनि को, उसको कहते हैं ऑडियोफोन। जैसे हमारा हेडफोन होता है, जैसे हमारी लीड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लघु धारा को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? देखिए मेरी बात को समझिए, जो हमने ऊपर पढ़ा धारा, धारा होता है बड़े लेवल पे, मतलब ज़्यादा हमारे पास धारा है, विद्युत धारा ज़्यादा है। जैसे हम एक, मैं आपको समझाता हूँ कि हम एक बैटरी है, उस बैटरी से कोई बल्ब जलाया, और क्या होता है, कुछ टाइम बाद वो डाउन हो जाता है, मतलब हम कहते हैं बैटरी डिस्चार्ज हो गई, तो वो बल्ब जलना बंद हो जाता है। लेकिन उस बल्ब को हटाकर आप वहाँ एक एलईडी बल्ब लगा दो तो आपका एलईडी बल्ब जल जाएगा। तो वहाँ क्या है ना, बहुत कम करंट बचा है हमारे पास, बहुत कम धारा बची है, लेकिन है तो सही। तो जो लघु धारा, उसको लघु धारा कहते हैं, जो बहुत कम धारा होती है विद्युत धारा, उसको नापने के लिए हम बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर का प्रयोग करते हैं, जो कि एमीटर जो था हमारा मेनली धारा को नापने के लिए प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल के दाब, ये दाम नहीं है दाब है, में होने वाले परिवर्तन को किससे नापा जाता है? देखिए वायुमंडल में जो दाब होता है, अब ये दो कंडीशन होती है यहाँ, दाब में परिवर्तन हो रहा है तो उसको नापना है और दाब कितनी है उसको नापना है, तो दोनों के लिए अलग-अलग उपकरण का यूज होता है। तो जो इसमें परिवर्तन आने को नापता है उसको बैरोग्राफ बोलते हैं, जबकि उसको दाब को नापने के लिए जो यूज होता है वो बैरोमीटर होता है, जो कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो दोनों क्वेश्चन को एक साथ हम याद रख सकते हैं। दूर की वस्तुओं को देखने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? मतलब जैसे स्पेस में देखना है, तारे देखने हैं, चाँद देखने हैं, तो बाइनोकुलर का हम यूज करते हैं। बेलनाकार वस्तु के अंदर तथा बाहर के व्यास मापने के लिए तथा वस्तु की मोटाई नापने के लिए किस उपकरण को प्रयोग में लाया जाता है? तो वो होता है कैलिपर्स। मतलब जैसे आप एक चीज देखो, आपने एक सिक्का लिया, सिक्के को देखने से ऐसा प्रतीत होगा कि वो गोलाकार है, जबकि वो गोलाकार नहीं होता है, वो बेलनाकार होता है। उसकी कुछ मोटाई होती है, लेकिन वो मोटाई इतनी कम होती है उसकी गोलाई के हिसाब से कि हम उसको कभी भी बेलनाकार देख ही नहीं पाते। हम सोचते हैं कि वो सिर्फ क्या है, गोलाकार है। लेकिन ऐसे जो ऐसी चीज़ें होती हैं उनको नापने के लिए कि वो कितना मोटा है, उसका व्यास कितना है, उसकी मोटाई कितनी है, उसको नापने के लिए हम यूज करते हैं कैलिपर्स का। ऊष्मा की मात्रा ज्ञात करने के लिए किस यंत्र का हम प्रयोग करते हैं? वो होता है कैलोरीमीटर। अब ये जो होता है ये किससे बना हुआ होता है? तांबे से बना हुआ होता है। जो इस क्वेश्चन से आपके दो क्वेश्चन तैयार होते हैं कि ऊष्मा की मात्रा याद, ज्ञात करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? कैलोरीमीटर का। और ये किसका बना होता है? तांबे का बना हुआ होता है। तो दो क्वेश्चन आपसे यहाँ से कैलोरीमीटर से तैयार होते हैं। नेक्स्ट होता है हवा तथा पेट्रोल का मिश्रण किस यंत्र के द्वारा बनाया जाता है? तो ये होता है कार्बोरेटर। जो हमारी गाड़ियों में कार्बोरेटर लगा रहता है उसमें हम इसका यूज करते हैं। किस यंत्र द्वारा हृदय गति की जांच की जाती है? हृदय गति मतलब आपकी हार्ट बीट। तो हार्ट बीट की गति अगर हमें पता है कि आप किस गति से आपका हार्ट बीट कर रहा है, मतलब आपकी हृदय की गति कैसी चल रही है, उससे हमें पता चलता है कि आपके हार्ट जो हृदय है उसकी स्टेटस क्या है। तो जब भी किसी को आ, मतलब कोई प्रॉब्लम होती है हार्ट से रिलेटेड, तो सब वो उसको लगता है कि चलो हार्ट अटैक ना आ जाए, तो जब जांच करते हैं तो उसमें हम देखते हैं हृदय गति कैसी चल रही है। हृदय गति अगर ठीक होती है तो हमें कोई खतरा नहीं होता है, अगर होती है तो उसी के अकॉर्डिंग उसका इलाज किया जाता है। तो उसको नापने के लिए कार्डियोग्राम का यूज किया जाता है।
वह उपकरण जो जलयान के ऊपर लगा होता है जिससे सही समय का पता चलता है, उसको हम क्रोनोमीटर कहते हैं। तो सही समय का हर वक्त हमारे पास घड़ी नहीं होती और वहाँ पर जब हम समुद्र में होते हैं तो अलग अलग जोन में जाने की वजह से हमें टाइम की प्रॉब्लम आती है, तो उसको नापने के लिए क्रोनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। आपने मूवी देखी होगी, तो मूवी जब चलती है तो ऐसा लगता है एक साथ सारे काम हो रहे हैं, तो आपको लगता है क्या शूटिंग एक साथ हो जाती है सारी? नहीं होती। छोटे छोटे क्लिप्स होते हैं, छोटे छोटे क्लिप्स को शूट करते हैं और फिर उसको एक साथ चलाते हैं। तो जो उपकरण छोटी छोटी फिल्म को बड़ा करके पर्दे पर लगातार क्रम में प्रक्षेपण के लिए प्रयोग किया जाता है उसको हम कहते हैं सिनेमाटोग्राफ। तो सिनेमा से रिलेटेड होता है, इसलिए हम इसको सिनेमाटोग्राफ ऐसे याद कर सकते हैं। इनकी ट्रिक्स याद करने की मैं आगे की वीडियो में आप लोगों को सिखा दूंगा, पहले आप ये important questions कर सकते हैं। वह उपकरण जिसके द्वारा किसी स्थान पर उत्तर दक्षिण दिशा का ज्ञान होता है, मतलब हमें दिशा के बारे में पता चलता है, दो दिशाएं पता चलती है, बाकी दोनों दिशाएं हम अपने आप देख लेते हैं। वैसे टोटल आठ दिशाएं होती हैं, लेकिन चार मेन दिशाएं होती हैं जिनमें से पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण होता है। तो दक्षिण और उत्तर की जब हमें पता करना होता है तो वो हम कंपास बॉक्स से पता कर पाते हैं। ये इसलिए होता है क्योंकि हमारी जो पृथ्वी है उसमें भी एक चुंबकत्व चुंबकत्व आकर्षण होता है, जिससे कि वह उपकरण जिसकी सहायता से आवेशित कणों जैसे नाभिक, करण, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन आदि को त्वरित किया जाता है, मतलब त्वरित का मतलब होता है एक्सेलरेट किया जाता है, तेज उसकी गति को बढ़ाया जाता है, उसको हम साइक्लोट्रॉन कहते हैं। वह कौन सा उपकरण है जिसका प्रयोग घनत्व ज्ञात करने के लिए जाता किया जाता है? तो घनत्व मतलब मैंने आपको ऊपर सिखाया किसी जगह में कितना द्रव भरा जाता है उसको हम घनत्व कहते हैं, तो उसको नापने के लिए डेंसिटी मीटर का प्रयोग करते हैं। किसी स्थान पर नमन कोण नापने के लिए जो प्रयोग होता है उसको हम नमनमापी कहते हैं। इंजन द्वारा उत्पन्न की गई शक्ति को नापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? वो होता है डायनामोमीटर। डायनामोमीटर से पता चलता है कि वो कितनी पावर को जनरेट कर रहा है। जैसे हमारी गाड़ी होती है तो हम कहते हैं इतने हॉर्स पावर वो आपकी पावर जनरेट कर रही है, तो वो सब हम डायनामोमीटर से ही नापते हैं। चित्रों को पर्दे पर प्रक्षेपण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो एपिडोस्कोप का यूज करते हैं। समुद्र के अंदर कितना गहरा, हमारी कोई जगह पे कितनी गहराई में उसका तल है, तो वो उसको नापने के लिए हम फैदोमीटर का यूज करते हैं। और इस चीज़ के लिए हमें इससे जो फ़ायदा होता है वो ये होता है कि गहराई कितनी है, कितनी गहराई, जैसे कभी कोई समुद्र डूब जाता है या कोई चीज़ें गिर जाती तो हमें कितनी गहराई पे जाके उसको निकालना पड़ेगा, तो वहाँ हम इस फैदोमीटर का यूज कर सकते हैं।
कौन सा उपकरण रेडियो एक्टिव स्रोत के विकिरण की गणना करने में प्रयोग किया जाता है? तो ये होता है गाइगर मूल काउंटर। तो ये क्या होता है? रेडियो एक्टिव स्रोत मतलब जैसे यूरेनियम, यूरेनियम कितना सक्रिय है उसकी विकिरण की गणना हम करते हैं, तो उसके लिए हम गाइगर मूल काउंटर का प्रयोग करते हैं। पानी की सतह पर तेल, ये तिल नहीं है तेल है, तेल की उपस्थिति ज्ञात की जाती है। तो तेल है कि उस सतह पर पानी की, तो उससे किससे पता चलता है? वो पता चलता है ग्रेवी मीटर से। तेल जो होता है उसका घनत्व पानी से कम होता है, इसलिए वो पानी के ऊपर तैर जाता है। कौन से उपकरण द्वारा द्रवों का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करते हैं? तो द्रवों का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए हम हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। इससे क्या होता है कि हम ये देखते हैं कि दो द्रव हैं, मतलब द्रव को पानी से जब कंपेयर करते हैं, पानी के साथ उसकी तुलना करके देखते हैं पानी के अपेक्षिक वो ज़्यादा भारी है या हल्का है, मतलब उसका घनत्व ज़्यादा है या कम है, तो उसको कहते हैं आपेक्षिक घनत्व और उसको हाइड्रोमीटर से नापते हैं। इस तरह से हम इन उपकरणों को कहाँ कौन सा उपकरण यूज होता है, और ये सारे उपकरण आपके इंपॉर्टेंट होते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत पूछे जाते हैं। तो हम नेक्स्ट वीडियो में बाकी बचे उपकरणों के बारे में बताएंगे जो हमारे physics वाले में यूज होते हैं। अभी हम उनको सबको इसमें अगर इंक्लूड करते तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती, तो हम नेक्स्ट पार्ट में उसको लेके आएंगे, सारे उपकरण नेक्स्ट पार्ट में कवर अप हो जाएंगे। और दूसरी चीज़ जो हमारी है वो है कि टॉपिक वाइज हम जो है physics को पढ़ा रहे हैं, तो उनकी वीडियोस एक एक करके आपको मिलती रहेंगी। तो आप उन वीडियोस को फॉलो करके भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान की पूरे अच्छे से प्रिपरेशन करके सारे एग्जाम्स में आप फुल मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा चैनल, लाइक कर दीजिए वीडियो को और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे, मेरी मेहनत जो है वो आप तक पहुंचती रहे। Thank you.